आप हेलो गाइज स्वागत है आप सब का इस चैनल के और एक वीडियो पे यह जो हमारी curiosity रहती है ना सारी चीजों को जानने की यह कैसे काम करता है यह कैसे होता है तो आज हम टर्बो चार्जर को लेके सारी curiosity दूर करने वाले है तो टर्बो चार्जर टर्बो चार्जर जो ट बहुत सारी gases का mixture वो बहुत जादा फोर्स से आपके इंजिन के अंदर बेशता है तो चलो detail में देखते है कि टर्बो चार्जर क्या होता है तो what is a टर्बो चार्जर यह है हमारा पहला सवाल तो अ टर्बो चार्जर इस टर्बाइन ड्रीवन फोस इंडक्शन डिवाइस देट इंक्रीज इन इंटरनल कमशन इंजिन एफिशनसी एंड पावर आउटपूट बाइफ एक्ष्ट्रा एर इंटू दे कमशन चेमबर तो यह फोर इस टर्बो चार्जर में क्या क्यक्तन स्पोटे हैं वह हम देखेंगे एक बेसिक बॉर्डी टर्बो चार्जर का यह कुछ इस तरह से दिखता है यहाँ रहां पे हम देखे तो यह सेंटर पोशन है यहां पे अपको टर्बाइन दिखेगा यहां से एर जो है वह एक्जियली इनवर्ड जाता है और यहां से जो हट गैसे रहती है वह जाती है और एक तरह से आउट्पुट मिलता है फिर यह जो आप देख सकते हो यहां पे यह यह जो यहलो कलर के सब्यादर के लिए इसके अंदर रोटेटिंग पार्ट रहते हैं जिनको लूब्री केशन लगता है तो यहां पे यह एक ओलाइन है फिर यह जो है यह टर्बाइन का है टर्बाइन साइड है इसका इसमें दो साइड रहता है एक साइड पे टर्बाइन रहती है और एक साइड इसका जहां पे एर रहता है जो में इंजिन में जाता है तो टर्बाइन साइड से जो एक्जॉस्ट गैसे रहते हैं इंजिन के वो जाते हैं और यहां से जो atmospheric air है वो compress होता है वो यह जो blades आपको यहां पर दिख रहे हैं यह blades का काम है जो atmospheric air है उसको अदर लेना और उसको compress करके engine में डालना engine का जो inlet port है वहां पर डालना फिर अब हम देखेंगे इसमें तर्बाइन रहता है एक रहता है जहां से एर बहार स्टराइब और कंप्रेस करके हम इंज्नें देचते हैं अब हम वा किंग देखेंगे कि असल इंज्न में कैसा वाक करता है तो यहां पर यह है एक टर्बाइन का डायग्राम यह बीच में जो शाफ दिख रही है आपको यहां से यह वाली यह common शाफ्ट है यह शाफ्ट connect करती है एर इंलेट और exhaust gas discharge के दोनों जगा जो टर्बाइन्स रहते हैं उनको connect करती है यहां से जो है ambient air inlet और यहां से exhaust gas discharge यहां पर compressor air intake manifold gas inlet from exhaust manifold तो जब अपना engine work करता है तो उसमें जो exhaust gases बनती है जो combustion होने के बाद जो gases बाहर आती है तो वो directly हम जो exhaust का muffler है वहां पर नहीं connect करते हम यहां पर जो इसका gas inlet from engine manifold है यहां पर उसको connect करते हैं तो यहां से यह घुमता है और जो hot gases है वो expand होती है यह turbine के अंदर और यह turbine को घुमाती है यह turbine का common shaft है यहां पर तो उससे यह वाला जो दूसरा turbine है वो घुमता है और यह जो भाहर से ambient air है उसको अंदर खिशता है अंदर एक vacuum बनता है जिससे यह ambient air है वो अंदर आता है और यहां पर जो compressor air to intake manifold यह जो है यह main आपका intake है जो आपके इंजिन के अंदर जाता है और यह exhaust discharge gas है जो आपके muffler रहता है जो silencer रहता है आपके गाड़ी के पीछे वहां connected रहता है और यहां से energy को यूज करता है अब यह compressor में हमें बहुत बार इंटर कूलर लगता है क्योंकि जब जो भार से air हम लेते हैं उसको compress करते हैं तो वह बहुत हीट होती है तो वह हीट को कम reduce करना पड़ता है तो उसके लिए हम एक इंटर कूलर लगाते हैं तो यह पूरा जो system है इसमें इंटर कूलर भी लगाया हुआ है तो यहां से air flow sensor है जो compressor से आता है और वाया इंटर कूलर जो air है वो थोड़ी कूल हो जाती है एर जो कूल होती है तब उसकी density बढ़ जाती है इसके वज़े से जो combustion है वह बहुत अच्छा मिलता है oxygen बहुत जादा मिलता है एर हमें dense air मिलती है जिससे power में फरक गिरता है ज्यादा volumetric efficiency मिलती है यहां से यहां से जाके turbine को घुमाता है और फिर catalytic converter से muffler को यहां पर एक waste gate भी दीवी है यह वेस्ट गेट क्यू है जो पावर है जो यह अपने टर्बो charger में यूज हो रही है वह पावर को कंट्रोल करने के लिए यह वेस्ट गेट जो सारी exhaust gases है उसको turbine में नहीं जाने देता with power requirements यह थोड़ी बहुत डाइरेकली यहां पर बाइपास कर देता है dump pipe में और वह सिधा without उसकी energy use किये वह catalytic converter से बाहर चलियाती है muffler की तरफ अब हम देखेंगे जो pros और cons है तो pro है इसका quick increase in power quick increase in power जो आपका normal जो गाड़ी रहेगी without turbo charge तो उसकी power obviously कम रहेगी क्योंकि इसमें force induction नहीं रहेगा air का तो इसके लिए turbo charger लगाने से power में बहुत जादा increase होती है बट quick increase turbo charger में super charger इतनी quick increase नहीं होती है क्योंकि super charger जैसे ही इंजिन स्टार्ट होता है वैसे ही सारी power देना चालू कर देता है बट यहां टर्बो charger पे इंजिन स्टार्ट होता है जब hot gases बनने लगती है वह बहार आती है इंजिन आउटलेट से फिर टर्बो charge रोटेट होता है और तब जाके वह एक particular amount of air है उसको compress करता है जिससे हमें हमारी power बढ़ेगी फिर easy to tune इसकी tuning बहुत ज्यादा easy रहती है super charger से क्योंकि super charger थोड़ा complicated है उसके अंदर पार्ट जादा है उसको इंजिन से connect करना पड़ता है तो इसके लिए टर्बो charger को खाली हमें जो इंजिन का इनलेट है और आउटलेट है उससे connect करना पड़ता है फिर increased volumetric efficiency दोनों से टर्बो चार्ज और सुपर चार्जर दोनों से volumetric efficiency बढ़ जाती है बिना टर्बो चार्ज और बीना सुपर चार्ज इंजिन से जो क्योंकि इसमें बहुत dense air आ रहा है उसी सबसे हम फ्यूल भी भेज रहे है बैटर माइल्स पर गैलन यह है इसको हमने इसमें सुपर चार्जर रखा है सुपर चार्जर में माइल्स पर गैलन कम मिलते है क्योंकि उसमें पावर भी ज्यादा बढ़ती है तो वेटर MPG कितने माइल्स अब की यह जा रही है कितने माइल्स अब की गाड़ी चल रही है without ये एक particular gallon के एक gallon air पे कितने mile सबकी गाड़ी आगे जा रही है फिर टर्बो चार्जर के कॉन्ज उसमें है टर्बो लैग टर्बो लैग जो एर आता है वो लैग होता है थोड़ा सा जो उसकी speed है वो थोड़ी कम हो जाती है वो उल्टा खिस लेता है Puerto Leaks Optimism often small power-band जो power-band रहता है इसका small रहता है मतलब जो एकदम force ली एक Particular power बनेगा और फिर वो engine के अंदर जाएगा वैसा रहता है टर्बो चार्जर में Super charger के अंदर जो power-band रहता है वो जो power वो Create करता है वो जादा रहती है जो जो power band रहता है वो बड़ी रहती है turbo charger से non-linear power delivery power delivery है क्योंकि engine का exhaust है वो एक similar नहीं रहता एक particular speed से नहीं जाता है तो इसके लिए कभी exhaust ज्यादा आ रहा है कभी exhaust कम आ रहा है उसमें ज्यादा difference नहीं रहता बट वो linear नहीं रहता उसका भूब्रीकेशन करना जिसका नेसेसरी होता है तो वह बढ़ जाता है तो यह थे टर्बो चार्जर के कॉन्स तो थैंक यू गाइस यह वीडियो यही तक था आपको अगर अच्छा लगा मेरा कंटेंट मेरा वीडियो तो प्लीस चैनल को सब्स्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरू दबाईए थैंक यू